Hello friends, welcome to crazy GK trick. तो आइए daily current affairs की सीरीज में आगे बढ़ते हैं और आज के इस सेशन में हम 14 फरवरी के सभी Current Affairs को यहाँ पर डिटेल में समझ लेते हैं। वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और daily current affairs की अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप Crazy GkTrick के टेलीग्राम चैनल से या फिर Crazy GkTrick के एप्लीकेशन पर जाकर फ्री ऑफ कॉस्ट इसकी पीडीएफ को कलेक्ट कर सकते हैं। आज के Current Affairs का सबसे पहला क्वेश्चन नोट कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। प्रधानमंत्री सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना के तहत कितनी यूनिट तक मुफ्त फ्री बिजली प्रदान की जाएगी? तो देखिए, हाल ही में सेंट्रल गवर्नमेंट ने प्रधानमंत्री सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना की घोषणा की, जिसके तहत लाभान्वित परिवार को 300 यूनिट तक फ्री बिजली प्रदान की जाने वाली है। आंसर बी करेक्ट हो जाएगा। भारत के पीएम नरेंद्र मोदी ने 13 फरवरी को ही इस स्कीम की घोषणा की, जिसके तहत देखिए 300 यूनिट तक मुफ्त बिजली प्रत्येक लाभान्वित परिवार को दी जाएगी। इस योजना के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने पिचहत्तर हजार करोड़ रुपए का एक बजट प्रस्ताव पारित किया है। पिचहत्तर हजार करोड़ रुपए इसकी लागत होगी। पूरी योजना के लिए फंड रिलीज किया जाएगा और योजना के द्वारा 1 करोड़ घरों को मुफ्त बिजली प्रदान की जाएगी। उद्देश्य की बात करें तो इस योजना का सीधा-सीधा उद्देश्य भारत में सोलर एनर्जी को बढ़ावा देना है, जिसके तहत देखिए जो भी लाभान्वित परिवार है उन्हें सोलर पैनल लगाने के लिए प्रोत्साहित किया जाएगा। उनकी आय बढ़ेगी क्योंकि बिजली का बिल कम आएगा और अलग-अलग लोगों को रोजगार के नए अवसर भी इस योजना के तहत उपलब्ध हो पाएंगे। तो प्रधानमंत्री सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना को हाल ही में सेंट्रल गवर्नमेंट ने अनाउंस किया है, जिसकी टोटल लागत पिचहत्तर हजार करोड़ रुपए आने वाली है। स्कीम इंपॉर्टेंट है, सेंट्रल गवर्नमेंट की बहुत ही महत्वाकांक्षी स्कीम है, तो इसे याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट हो जाती है। आगे बढ़ने से पहले आप सभी को एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट देता हूं फ्रेंड्स। आप सभी के लिए Crazy GkTrick के रूट एप्लीकेशन पर हमारे जीएस फाउंडेशन का आरंभ 2.0 बैच शुरू होने वाला है। स्पेशली ऐसे जितने भी स्टूडेंट हैं जो कि सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए ये बैच बहुत ही बेनिफिट करने वाला है, क्योंकि स्पेशली जो फोकस इस बैच में हमारा होने वाला है वो आंसर राइटिंग पर रहेगा। आप सभी जानते हैं सेंट्रल में यूपीएससी या स्टेट में जो पीसीएस की एग्जाम है वहाँ पर आंसर राइटिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो पूरे बैच को आंसर राइटिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से ही डिजाइन किया गया है। कुछ एडिशनल सब्जेक्ट भी एड ऑन किए गए हैं यहाँ पर, जैसे foreign affairs, Indian society, disaster management, ये आपके लिए एडिशनल सब्जेक्ट है जो कि आपको पहले आरंभ बैच में नहीं मिले थे और इस आरंभ 2.0 में आपके लिए यहाँ पर ऐड किए गए हैं। आप पूरा बैच भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप इंडिविजुअली किसी सब्जेक्ट को पढ़ना चाहते हैं तो आप उसमें भी इजीली एनरोल कर सकते हैं रूट एप्लीकेशन पर जाकर। वहां पर इंडियन पॉलिटी मैं आपको पढ़ाने वाला हूं। अगर आप इंडियन पॉलिटी को डेप्थ में पढ़ना चाहते हैं तो आप मेरा ये बैच ज्वाइन कर सकते हैं।
इजीली आप प्ले स्टोर से रूट एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए, वहां पर इंडियन पॉलिटी का लाइव बैच आप सभी के लिए अवेलेबल है, जहां पर पूरे बैच में आपको लाइव क्लासेस मिलने वाली है और लाइव क्लासेस बाद में आपको रिकॉर्डेड फॉर्म में भी अवेलेबल होगी। क्लास नोट्स भी दूंगा मैं आपको, साथ ही साथ टेस्ट सीरीज जितने भी टॉपिक हम पढ़ेंगे उसके टेस्ट भी आपको वहीं पर एप्लीकेशन में अवेलेबल हो जाएंगे, जिनको आप इजीली लगाकर अपना परफॉर्मेंस चेक कर सकते हैं। I hope update अच्छा लगा होगा। बिना देर किए रूट एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए प्ले स्टोर से और आप किसी भी सब्जेक्ट में इनरोल कर सकते हैं। सेकेंड क्वेश्चन देखिए, अलेक्जेंडर स्टब किस देश के राष्ट्रपति बने हैं? अलेक्जेंडर स्टब हाल ही में यूरोपीय देश फिनलैंड के नए प्रेसिडेंट के रूप में चुने गए। फिनलैंड में हाल ही में प्रेसिडेंट के इलेक्शन हुए थे फ्रेंड्स, जिसमें right winger leader Alexander Stubb ने भारी मतों से जीत हासिल की और इस तरह से इन्होंने फिनलैंड में प्रेसिडेंट इलेक्शन में विपक्षी नेता पेक्का हाविस्टो को हराया। पेक्का हाविस्टो को हराकर अलेक्जेंडर स्टब फिनलैंड देश के नए प्रेसिडेंट के रूप में चुने गए। यहाँ पर एक इंटरेस्टिंग फैक्ट आपको ये याद रखना चाहिए कि अलेक्जेंडर स्टब 2014 से लेकर 2015 तक फिनलैंड के प्राइम मिनिस्टर के रूप में भी काम कर चुके हैं। मतलब अब ये प्रेसिडेंट बने हैं, लेकिन पूर्व प्रधानमंत्री रह चुके हैं ये फिनलैंड के। फिनलैंड की बात करते हैं तो ये एक यूरोपीय देश है, कैपिटल हेलसिंकी है और ऑफिशियली यूरो को यहाँ पर करेंसी के रूप में अपनाया जाता है। यूरोपीय देश फिनलैंड को कंट्री ऑफ थाउजेंड लेक के नाम से जाना जाता है। अलेक्जेंडर स्टब यहाँ के प्रेसिडेंट के रूप में हाल ही में चुने गए और यहाँ के पीएम के रूप में पेट्री ओरपो पहले से ही कार्यरत है। साइमा फिनलैंड की सबसे बड़ी झील है और ये यूरोप की चौथी सबसे बड़ी झील है। पेट्री ओरपो फिनलैंड के प्रधानमंत्री के पद पर हैं और अलेक्जेंडर स्टब फिनलैंड के हाल ही में नए प्रेसिडेंट चुने गए। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जनवरी माह के लिए घोषित किए गए ICC men's player of the month Shamar Joseph किस देश से संबंधित है? तो नोट कर लीजिएगा क्वेश्चन को, इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है, करंटली जो एग्जाम्स होगी हाल ही में उनमें पूछा जाएगा। तो ICC men's player of the month किस मंथ के लिए? जनवरी मंथ के लिए ये घोषित किए गए हैं आईसीसी के द्वारा शमर जोसेफ। वेस्ट इंडीज के फास्ट बॉलर शमर जोसेफ को आईसीसी के द्वारा जनवरी मंथ के लिए ICC men's player of the month का अवार्ड दिया गया। क्लियर हो जाता है, आंसर मिल गया। अब देखिए फ्रेंड्स, शमर जोसेफ को यह जो पुरस्कार है ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ टेस्ट सीरीज में इनके प्रदर्शन के कारण दिया गया। बेस्ट परफॉर्म किया है इन्होंने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ टेस्ट सीरीज में। शमर जोसेफ कहां से बिलोंग करते हैं ये याद रखना है आपको, तो ये वेस्ट इंडीज के खिलाड़ी है। इनके अलावा ICC women's player of the month की बात करें जनवरी मंथ के लिए, तो ये घोषित की गई आयरलैंड की महिला खिलाड़ी एमी हंटर।
तो आपको ICC men's player of the month January के लिए और ICC women's player of the month January month के लिए दोनों पता चल गए। एक है शमर जोसेफ और विमेन की बात करें तो ये है एमी हंटर। यहाँ पर देखिए दिसंबर मंथ को भी हमें याद रखना चाहिए। दिसंबर 2023 के लिए ICC men's player of the month का जो अवार्ड है वो पेट कमिंस को दिया गया था, ऑस्ट्रेलिया के क्रिकेटर हैं। और विमेंस का जो अवार्ड था ICC women's player of the month दिसंबर 2023 के लिए ये दीप्ति शर्मा को दिया गया, जो कि इंडिया की महिला क्रिकेट प्लेयर हैं। तो इन्हें भी याद रखिएगा, दिसंबर के भी यहाँ पर क्लियर हो जाते हैं और जनवरी के भी यहाँ पर मैंने आपको क्लियर कर दिए। विश्व मैराथन रिकॉर्ड धावक केल्विन किप्टन का निधन हो गया। केल्विन किप्टन का संबंध किस देश से था? देखिए कुछ समय पहले काफी चर्चाओं में रहे थे केल्विन किप्टन। हाल ही में देखिए एक एक्सीडेंट में इनका निधन हो गया, जो कि केनिया के विश्व प्रसिद्ध मैराथन धावक थे। आंसर हो जाएगा आंसर बी। सड़क दुर्घटना में केनिया के प्रसिद्ध मैराथन धावक केल्विन किप्टन का 24 वर्ष की आयु में निधन हो गया। लास्ट ईयर 2023 में जब शिकागो मैराथन हुई थी तो इस मैराथन को देखिए 2 घंटे 35 सेकेंड में केल्विन किप्टन ने पार किया था, जो कि एक वर्ल्ड रिकॉर्ड है। इसके अलावा 2023 में लंदन और शिकागो में आयोजित विश्व मैराथन मेजर्स में गोल्ड मेडल भी इन्होंने अपने नाम किया है। तो केल्विन किप्टन 24 वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया। केन्या से बिलोंग करते हैं और एक धावक थे, मैराथन धावक थे। मैराथन की बात करें तो ये लंबी दूरी की रेस है। नॉर्मली मैराथन रेस की लंबाई की बात करें तो ये 42.19 किलोमीटर की होती है। ये मैराथन है, लंबी दूरी की रेस है। केल्विन किप्टन मैराथन धावक थे, 24 वर्ष की आयु में सड़क दुर्घटना में इनकी मृत्यु हो गई। ये बिलोंग करते थे केन्या से, जो कि एक अफ्रीकी देश है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाल ही में राजनाथ सिंह ने किस राज्य में जनरल बिपिन रावत की प्रतिमा का अनावरण किया? तो जनरल बिपिन रावत का नाम आप सभी ने कभी ना कभी सुना होगा। ये भारत के पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ के पद पर थे। 2021 में तमिलनाडु में एक हेलीकॉप्टर दुर्घटना में इनकी मृत्यु हो गई थी। जब ये पद पर ही थे तभी इनकी मृत्यु हो गई थी। अब जनरल बिपिन रावत का एक स्टेच्यू मतलब प्रतिमा का अनावरण राजनाथ सिंह ने, जो कि भारत के रक्षा मंत्री के पद पर हैं, इन्होंने भारत के उत्तराखंड राज्य में किया है। भारत के उत्तराखंड राज्य में देहरादून में जनरल बिपिन रावत की प्रतिमा का अनावरण राजनाथ सिंह के द्वारा किया गया। यह प्रतिमा उत्तराखंड के देहरादून में टोन्स ब्रिज स्कूल में लगाई गई है। जनरल बिपिन रावत भारत के पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ थे और जैसा कि अभी मैंने आपको बताया 2021 में तमिलनाडु के कुन्नूर में एक हेलीकॉप्टर दुर्घटना में इनकी मृत्यु हो गई थी। ये शहीद हो गए थे। भारत के उत्तराखंड राज्य से बिलोंग करते थे। सेना के क्षेत्र में या डिफेंस सेक्टर में इनके योगदान के कारण इन्हें 2022 में ही पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था। अब इनके एक स्टेच्यू का अनावरण रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के द्वारा उत्तराखंड के देहरादून में किया गया।
यहाँ पर हमें यह भी पता होना चाहिए कि वर्तमान चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ के पद पर लेफ्टिनेंट जनरल अनिल चौहान नियुक्त हैं वर्तमान में। देखिए फ्रेंड्स, आप सभी के लिए हमारे करंट अफेयर की ईयरली ई बुक शंखनाद आपके लिए अवेलेबल है। पूरे फरवरी तक अपडेटेड ये बुक आपको मिलने वाली है, जहां पर बजट 2024 भी इंक्लूड है। अयोध्या के राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा से संबंधित जो क्वेश्चन है वो भी यहां पर इंक्लूड किए गए हैं। तो आप अगर हार्ड कॉपी ऑर्डर करना चाहते हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, वहां पर जाकर आप बुक को ऑर्डर कर लीजिए, डायरेक्ट बुक आपके घर आ जाएगी। और अगर आप ई बुक ज्वाइन करना चाहते हैं तो आपको रूट एप्लीकेशन पर और इसके अलावा Crazy GkTrick एप्लीकेशन पर Yearly Current Affairs Shankhnaad की ई बुक भी अवेलेबल है। आप इजीली दोनों सोर्सेज से जाकर बुक भी ऑर्डर कर सकते हैं और ई बुक भी ऑर्डर कर सकते हैं। इसके बाद विश्व जल पुरस्कार 2023-24 में किस शहर को जल योद्धा पुरस्कार से सम्मानित किया गया? देखिए पहले ये जान लेते हैं कि वर्ल्ड वाटर अवार्ड देता कौन है। तो देखिए फ्रेंड्स, केंद्र सरकार और यूनेस्को के द्वारा संयुक्त रूप से ये अवार्ड हर साल प्रदान किए जाते हैं। ये हैं वर्ल्ड वाटर अवार्ड 2023-24 इस साल, जो कि नोएडा अथॉरिटी को जल संरक्षण के उसके प्रयासों के लिए इस साल दिया गया। तो आंसर हो जाएगा answer A. World water award 2023-24 के तहत वाटर वॉरियर का अवार्ड किस शहर को दिया गया? तो ये है भारत का नोएडा शहर। वैसे नोएडा शहर को दो अलग-अलग कैटेगरी में यह अवार्ड दिया गया है वाटर वॉरियर का, एक सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट के लिए और दूसरा वाटर रेस प्रोजेक्ट के लिए। तो इन दो अलग-अलग कैटेगरी में, अलग-अलग श्रेणी में विश्व जल पुरस्कार 2023-24 नोएडा अथॉरिटी को दिया गया। सम्मान समारोह में या फिर इसी अवार्ड के दौरान लद्दाख को डाइजेस्टिव वर्ल्ड वाटर अवार्ड से भी सम्मानित किया गया। दोनों को याद रखिएगा, दोनों शहर इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो वर्ल्ड वाटर अवार्ड 2023-24 में वाटर वॉरियर का अवार्ड किस शहर को दिया गया? तो यह है नोएडा। इसके बाद आगे आ जाइए, किस राज्य के गुप्तेश्वर वन को बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट घोषित किया गया? तो गुप्तेश्वर वन क्षेत्र, जो कि पूरा वन क्षेत्र है, ये स्थित है भारत के ओडिशा राज्य में। ओडिशा के कोरापुट जिले में पड़ता है गुप्तेश्वर वन, जिसे हाल ही में बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट घोषित किया गया। ओडिशा के गुप्तेश्वर वन को मिलाकर अब ओडिशा में चार बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट हो गई है। अन्य तीन की बात करें तो मंदसरू, ये भी बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट है ओडिशा राज्य में। इसके अलावा महेंद्रगिरी और गंधमर्दन, ये सभी बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट हैं जो कि भारत के ओडिशा राज्य में स्थित है। अब चौथी बनी कौन? गुप्तेश्वर वन। ओडिशा में गुप्तेश्वर वन 350 हेक्टेयर भूमि पर फैला हुआ है। ओडिशा के स्थानीय समुदाय द्वारा पारंपरिक रूप से जो पवित्र वृक्ष पूजे जाते हैं, जो जनजातियों में पूजे जाते हैं, वैसी वनस्पति और अलग-अलग जीव गुप्तेश्वर वन क्षेत्र में पाए जाते हैं। इसीलिए गुप्तेश्वर वन को ओडिशा में बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट घोषित किया गया। यहाँ पर यह समझिए कि बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट घोषित करने के लिए एक अधिनियम है प्रॉपर, जिसका नाम है जैविक विविधता अधिनियम 2002।
इसकी धारा सैंतीस के तहत ही किसी प्लेस को बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट घोषित किया जाता है। धारा सैंतीस क्या कहती है इस अधिनियम की? तो इसके अनुसार राज्य सरकार स्थानीय निकायों की सलाह पर जैव विविधता महत्व के क्षेत्रों को जैव विविधता विरासत स्थल घोषित कर सकती है। तो ये धारा सैंतीस है, हमको धारा नहीं पूछी जाती, आपको ये एक्ट पता होना चाहिए। जैविक विविधता अधिनियम 2002 में लाया गया था। गुप्तेश्वर वन क्षेत्र कहाँ है? तो ये भारत के ओडिशा राज्य में स्थित है। ओडिशा का चौथा बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट है गुप्तेश्वर वन। भारत का सबसे पहला बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट 2007 में घोषित किया गया था कर्नाटक के बेंगलुरु में नल्लूर इमली ग्रोव क्षेत्र को। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पहली बार यूनाइटेड नेशन के द्वारा अंतर्राष्ट्रीय अरेबियन तेंदुआ दिवस कब मनाया गया? तो इंटरनेशनल अरेबियन लेपर्ड डे के रूप में 2024 में पहली बार 10 फरवरी को सेलिब्रेट किया गया। आंसर भी करेक्ट हो जाएगा। अरेबियन तेंदुए की बात करें फ्रेंड्स तो इनका संरक्षण किया जाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अरेबियन तेंदुआ जो कि अरब प्रायद्वीप में पाया जाने वाला तेंदुआ है, ये आईयूसीएन की रेड लिस्ट में शामिल है, रेड डेटा बुक में भी शामिल है। रेड डेटा बुक की बात करें तो ऐसी प्रजातियां जीवों की जो कि खतरे में है, ऑलमोस्ट खत्म होने की कगार पे है, ऐसी किसी भी जीव की प्रजाति को आईयूसीएन की रेड डेटा लिस्ट में रखा जाता है। तो अरब प्रायद्वीप में पाया जाने वाला अरेबियन तेंदुआ भी इस लिस्ट में शामिल है, तो इसका संरक्षण किया जाना जरूरी है। इसीलिए यूनाइटेड नेशन ने 10 फरवरी को हर साल इंटरनेशनल अरेबियन लेपर्ड डे के रूप में मनाए जाने की घोषणा की थी और 2024 में इसे पहली बार सेलिब्रेट किया गया है। अब ये तो बात हो गई इंटरनेशनल अरेबियन लेपर्ड डे की, 10 फरवरी को मनाया जाता है। इसके अलावा फरवरी मंथ में जो अदर डे मनाए जाते हैं, वैसे मैं आपको कुछ सेशंस पहले बता चुका हूं, लेकिन एक बार फिर भी देख लेते हैं। 2 फरवरी को वर्ल्ड वेटलैंड डे के रूप में मनाया जाता है, 4 फरवरी को वर्ल्ड कैंसर डे, 10 फरवरी को वर्ल्ड पल्सेस डे, 11 फरवरी को international day of women and girls in science और 11 फरवरी को ही विश्व यूनानी दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। केपीपी नाम्बियार अवार्ड 2024 से किसे सम्मानित किया गया? तो देखिए, पहले इस अवार्ड की बात करते हैं। तो ये केरला बेस्ड एक प्राइवेट इंस्टीट्यूट के द्वारा दिया जाता है जिसका नाम है institute of electrical and electronics engineers. ये केरला का एक इंस्टीट्यूट है फ्रेंड्स। इसके द्वारा 2024 के लिए केपीपी नाम्बियार अवार्ड इसरो के प्रमुख या अध्यक्ष एस सोमनाथ को दिया गया। तो आंसर हो जाएगा आंसर बी। एस सोमनाथ को साइंस के क्षेत्र में उनकी उपलब्धियों के कारण, मिशन में उनकी उपलब्धियों के कारण केपीपी नाम्बियार अवार्ड 2024 से सम्मानित किया गया।
वैसे प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस के द्वारा दिया जा रहा है तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन एस सोमनाथ को दिया गया है जो कि इसरो के अध्यक्ष हैं, तो यहाँ पर संभावना है, पॉसिबिलिटी है कि क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाए, याद रखिएगा। इसके बाद आज के करंट अफेयर का सबसे लास्ट क्वेश्चन, चर्चित डोकरा कला किस राज्य से संबंधित है? डोकरा कला का संबंध है भारत के छत्तीसगढ़ राज्य से। आंसर हो जाएगा आंसर ए। डोकरा कला छत्तीसगढ़ की 3000 वर्ष पुरानी एक क्राफ्ट है फ्रेंड्स, जो कि नॉन फेरस क्राफ्ट है। अब ये अभी सुर्खियों में इसलिए है क्योंकि छत्तीसगढ़ के आकार स्टूडियो के द्वारा अब इस कला का संरक्षण किया जा रहा है। हाल ही में देखिए छत्तीसगढ़ में जब बजट आया था तो बजट सत्र के दौरान वहां के जो फाइनेंस मिनिस्टर है उनके बजट बैग पर भी डोकरा कला ही दिखाई दी थी, क्योंकि वहां के कल्चर को रिप्रेजेंट करती है डोकरा कला। काफ़ी पुरानी भी है, 3000 वर्ष पुरानी है और स्पेशली आदिवासी समुदाय में काफ़ी प्रचलित है। नॉन फेरस क्राफ्ट है, जैसा कि अभी मैंने आपको बताया, खोया मोम कास्टिंग तकनीक का उपयोग करते हुए इस क्राफ्ट को बनाया जाता है। कला के द्वारा मूर्ति बनाई जाती है, गहने बनाए जाते हैं। नॉर्मली सिंधु घाटी सभ्यता में जो कि नृत्य करती हुई महिला की मूर्ति मिली थी फ्रेंड्स, वो भी डोकरा कला का ही प्रतीक है। तो यहाँ पर हमारा क्वेश्चन ये है कि डोकरा कला किस राज्य से संबंधित है, तो आपको याद रखना चाहिए ये छत्तीसगढ़ राज्य से संबंधित है। क्लियर? तो यहाँ पर देखिए हमने 14 फरवरी के सभी Current Affairs को डिटेल में समझ लिया। अब आ जाइए फैक्ट शीट को आगे बढ़ाते हैं। अगस्त मंथ के सभी वन लाइनर को यहाँ पर एक एक करके हम आगे लेकर चलेंगे। पहला देखिए, 29 अगस्त 2023 को मिस अर्थ इंडिया 2023 का खिताब प्रियान सेन ने अपने नाम किया। 29 अगस्त 2023 को केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने भारत की राजधानी नई दिल्ली में दुनिया की पहली 100% इथेनॉल वाली कार को लॉन्च किया। 30 अगस्त 2023 को इंदौर शहर को 2022 का सर्वश्रेष्ठ नेशनल स्मार्ट सिटी का अवार्ड दिया गया। 30 अगस्त 2023 को एच एस प्रणय ने विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप 2023 में ब्रॉन्ज मेडल अपने नाम किया। 30 अगस्त 2023 को लघु सिंचाई योजनाओं में उत्तर प्रदेश राज्य शीर्ष पर रहा। 30 अगस्त 2023 को धौलपुर करौली बाघ अभ्यारण्य राजस्थान राज्य में स्वीकृत किया गया। कनाडा की डेनियल मैकगाहे अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट खेलने वाली पहली ट्रांसजेंडर बनी है। भद्रवा राजमा को हाल ही में जीआई टैग दिया गया, जो कि जम्मू कश्मीर राज्य से संबंधित है। चोकुआ चावल को जीआई टैग दिया गया, यह असम राज्य से संबंधित है। और 31 अगस्त 2023 को भारत के डॉक्टर रवि कन्नन आर को रेमन मैग्सेसे पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया। ये सभी वन लाइनर अगस्त मंथ से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिएगा। अब आ जाइए लास्ट डे के सेशन में, जो करंट अफेयर हमने डिटेल में समझा था, यहाँ पर हम उसे एक बार रिवाइज करेंगे। पहला देखिए, साहित्यकार उषा किरण खान का निधन हो गया, जो कि Hindi और मैथिली से संबंधित साहित्यकार है।
ICC under 19 men's cricket world cup 2024 में उपविजेता इंडिया की क्रिकेट टीम रही और विनर ऑस्ट्रेलियन क्रिकेट टीम रही। Seventy five Strandja memorial boxing tournament में अमित पंघाल ने 51 किलोग्राम भार वर्ग में गोल्ड मेडल अपने नाम किया। हाल ही में मॉरिशस, श्रीलंका और फ्रांस भारत के यूपीआई सेवा को अपनाने वाले देश बने। विश्व रेडियो दिवस 13 फरवरी को दुनिया भर में मनाया जाता है। यह यूनेस्को के द्वारा 2011 में विश्व रेडियो दिवस के रूप में घोषित किया गया। चेन्नई ओपन चैलेंजर 2024 में मेंस सिंगल का खिताब भारत के सुमित नांगल ने जीता। इसके बाद आ जाइए स्वास्थ्य संवर्धन के लिए WHO Nelson Mandela पुरस्कार National Institute of Mental Health and Neuro Science को दिया गया। दक्षिण भारत सांस्कृतिक केंद्र तेलंगाना के हैदराबाद में स्थापित किया गया। भारत सरकार के द्वारा लॉन्च किए गए पोर्टल स्वाति के पूर्ण रूप की बात करें तो ये science for women a technology and innovation है। और सबसे लास्ट, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के नए अध्यक्ष न्यायाधीश नवाब सलाम को नियुक्त किया गया। ये सभी ऐसे Current Affairs है फ्रेंड्स जो कि हमने लास्ट डे के सेशन में डिटेल में समझे थे। अब आज के लिए आप सभी के लिए क्वेश्चन ऑफ द डे बहुत ही इंटरेस्टिंग है ज्योग्राफी से, ध्यान से सुनिए। भागीरथी और अलकनंदा का संगम स्थल किस नाम से जाना जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मुलाकात करेंगे नेक्स्ट डे के Current Affairs में, तब तक अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।